हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके साथ एकदम यूनिक नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो दोस्तों, आप भी इस गर्मी में रोज़ रोज़ का एक ही नाश्ता खा के बोर हो गए और या रोटी सब्जी नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से बिना तेल का ये चटपटा सा नाश्ता बना के देखिए। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बनाने में एकदम आसान और घर में रखी कुछ ही चीज़ों से आप ये नाश्ता बना के तैयार कर लोगे। और जिसे भी ये बना के खिला दिया ना तो वो आपकी खूब तारीफ़ करेगा। तो चलिए फिर बिना देरी किए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, पैन या कढ़ाई कुछ भी ले सकती हो। इसके अंदर हम डालेंगे डेढ़ कटोरी जितना पानी। तो आप कोई कप या कटोरी किसी से नाप करके ले सकते हो और टेस्ट के अनुसार हम यहाँ पे आधी चम्मच जितना नमक डाल देंगे और एक चम्मच जितना हम यहाँ पे रिफाइंड तेल डाल देंगे। तो आप स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाला तेल ना डालें, जैसे सरसों का तेल ना डालें, उसमें स्मेल आती है। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और पानी में हम उबाल आने देंगे। तो पानी में उबाल आने तक हमें वेट करना है। तो पानी में देख सकते हो अच्छा सा उबाल आ गया है। तो अब हम आँच को बिल्कुल धीमी कर देंगे और जिस कटोरी से हमने डेढ़ कटोरी जितना पानी डाला है उसी से हम एक कटोरी जितनी सूजी डालेंगे। तो बस ध्यान रखिए, जिस कटोरी से आपको पानी लेना है उसी से आपको सूजी लेना है। अगर आप इस नाप से बनाओगे ना तो आपका नाश्ता एकदम परफेक्ट बनेगा। तो आप डेढ़ कटोरी से थोड़ा ज़्यादा पानी ले सकते हो, मगर डेढ़ कटोरी से कम पानी बिल्कुल भी ना लेना ही तो आपकी सूजी है जो कच्ची रह जाएगी। अब फटाफट से हम क्या करेंगे, धीमी आंच पे इसे मिक्स करते हुए अच्छे से पका लेंगे और बस कुछ ही सेकंड लगेंगे और हमारा जो सूजी है वो इस तरीके से डो फॉर्म में आ जाएगा। तो जब ये इकट्ठा सा होने लग जाएगा तो गैस को बंद कर देंगे, इसके ऊपर ढक्कन लगा के हम इसे रख देंगे ताकि ये भाप में थोड़ी बहुत और पक जाएगी। और अब हम इसके लिए चटपटा सा मसाला बनाएंगे। तो मसाला बनाने के लिए कढ़ाई में दो चम्मच जितना हम तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आधी चम्मच जितना हम जीरा डाल देंगे और जीरे को अच्छे से क्रैकल होने देंगे। और हमारा चटपटा मसाला और भी ज़्यादा टेस्टी बने तो इसलिए हम यहाँ पे थोड़ी सी सौंफ डाल देंगे। तो साबुत सौंफ आप ज़रूर डालें और धनिया है अगर आपके पास साबुत तो थोड़ा कूट के वो भी डाल दीजिए, उससे और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। एक चम्मच जितना दरदरा कुटा हुआ लहसुन डाल देंगे, एक बारी कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और इस तरीके से इनको पका लेंगे। और अगर आप अदरक डालना चाहती हो तो ग्रेट करके एक चम्मच जितनी अदरक भी डाल सकती हो। तो मैं अदरक नहीं डालने वाली हूँ। जब ये थोड़े पक जाएंगे तो हम यहाँ पे एक बड़े साइज़ का प्याज लिया मैंने, जिसे बारीक काट लिया, तो ये भी डाल देंगे और इनको पका लेंगे। याद रहे आंच हमें धीमी रखनी है, धीमी आंच पे ही हम इस मसाले को पकाएंगे जिसका फ्लेवर है बहुत ही निखर के आएगा। तो प्याज को बस हल्का सॉफ्ट होने तक हम इसको पका लेंगे। प्याज जब अच्छे से पक जाएगा तो यहाँ पे मैंने तीन टमाटर लिए जिसे इस तरीके से बारीक काट लिया है, तो टमाटर डाल देंगे। तो टमाटर मैंने यहाँ पे ज़्यादा ही लिया है, आप मसाला अपने मनपसंद से है जो बना सकते हो, मगर अभी क्या है टमाटर का सीज़न है तो आप इस तरीके से टमाटर का मसाला बना के देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा हम यहाँ पे डाल देंगे चाट मसाला। अगर चाट मसाला नहीं है तो आप यहाँ पे लास्ट में है जो नींबू का रस डाल सकते हो या अमचूर पाउडर भी डाल सकते हो स्टेज पे। थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे। याद रहे चाट मसाले में भी नमक है तो हमें थोड़ा कम ही नमक ऐड करना है।
और अच्छे से है जो इसको मिक्स कर देंगे। तो ये सभी मसाले हमारे जो मसाला दानी है उसमें होते ही हैं, तो आप इस तरीके से डाल दीजिए। ढक्कन लगा के आंच को धीमी करके पकने दीजिए मसाले को। और ये देख सकती हो ढक्कन लगा के पकाइए, नहीं तो मसाले आपके जल जाएंगे। और बीच बीच में इस तरीके से चलाते जाइए। मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं, तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे एक आलू। तो आलू को मैंने उबाल कर इस तरीके से तोड़ लिया। आप चाहे तो बस टमाटर वाला और प्याज का मसाला है उसी से भर सकती हो। अगर आलू उबला हुआ है तो आप यहाँ पे आलू भी डाल सकते हो। आलू से क्या है, थोड़ा और भी हमारा मसाला है जो टेस्टी बन जाएगा। अच्छे से इसको है जो मिक्स करेंगे और मसालों के साथ है जो इसे पका लेंगे थोड़ी देर के लिए। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नींबू का रस और अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर धनिया पत्ती है तो खूब सारा हरा धनिया पत्ती भी डाल सकती हो। तो मेरे पास इन दिनों में नहीं होता है, आपको पता ही है, तो मैं नहीं डाल रही हूँ। मसाले को साइड में रखेंगे। जो हमने डो तैयार करके रखा है ये अभी गुनगुना है, तो गुनगुने डो को अब हम क्या करेंगे, इसे गूँथ लेंगे अच्छे से। तो पहले हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो सूजी के डो को बिल्कुल ही ठंडा नहीं करना है, थोड़ा हल्का गुनगुना है तभी हम इसका नाश्ता बनाएंगे। तो ये मसाला भी मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब हम हाथों के थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि सूजी हमारे हाथों के चिपके ना, और इस आटे को एकदम स्मूथ कर लेंगे। ये थोड़ा सा इसे गूंथ लेंगे इस तरीके से। तो थोड़ा सा हम इसे गूँथेंगे ना तो बहुत ही आसानी से यह जो बिल्कुल स्मूथ सा हो जाएगा, ये देख सकती हो। तो अब हम क्या करेंगे, एक चाकू की सहायता से इसे बराबर हिस्सों में इस तरीके से बांट लेंगे। तो आप अपने हिसाब से छोटे बड़े हैं जो कट कर सकती हो। तो मेरे यहाँ पे चार बन गए हैं एक कटोरी सूजी से। तो मैं यहाँ पे थोड़े से बड़े बड़े ही बना रही हूँ, आप चाहे तो छोटे छोटे भी बना सकते हो। अब एक पीस उठाएंगे इस तरीके से और जिस तरीके से हम रोटी का पेड़ा बनाते हैं ना, इस तरीके से पहले समोसा है जो पेड़ा बना लेंगे और फिर हम क्या करेंगे, हाथों से इस तरीके से इसे फैला लेंगे। तो बहुत ही आसानी से ये फैल जाएगा, ना तो हमें चकले बेलन कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस इस तरीके से किनारों को थोड़ा पतला रखिए, बीच में से थोड़ा मोटा रखिए। और अब हमने जो चटपटा मसाला बनाया है ये सेंटर में इस तरीके से रख देंगे। तो यहाँ पे मैं डेढ़ चम्मच जितना इसमें मसाला भर दूंगी और जिस तरीके से हम भरवा पराठा या कचौरी बनाते हैं ना, बस इसी तरीके से इसको है जो पैक कर देंगे इस तरीके से। तो मैंने बहुत बार आपके साथ है जो sooji ikachori की रेसिपी शेयर की है, तो आप मेरे चैनल पे वो भी देख सकती हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनती है। और बस इस तरीके से पैक करके बिल्कुल स्मूथ कर लेंगे। जहाँ पे क्रैक्स आ रहे हैं उसे आप इस तरीके से अंगूठे और उंगलियों से चिपका देंगे तो बहुत ही आसानी से चिपक जाएंगे। बस इसी तरीके से बनाते जाएंगे और रखते जाएंगे। तो बस इसी तरीके से हम है जो बना लेंगे। बस पहले पेड़ा बनाएंगे, फिर इसे इस तरीके से उंगली और हथेली के सहायता से इसे फैला देंगे और फिर इसमें मसाला भर के इसे पैक कर लेंगे। तो दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन का बटन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। और आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। और ये देख सकते हो बस इसी तरीके से हम अच्छे से पैक कर लेंगे इसे।
तो सारे बस इसी तरीके से फटाफट से हम बना लेंगे। देख सकते हो कितना मस्त लग रहा है। और ये लीजिए चारों हैं जो मैंने अच्छे से पैक कर लिया है। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे कढ़ाई में पहले ही मैंने दो गिलास जितना पानी उबलने के लिए रख दिया है। इसके ऊपर एक ये जाली वाली छलनी रखेंगे। आप जाली वाला कोई भी या छेद वाला कोई भी यहाँ पे बर्तन है जो रख सकते हो। और इसके ऊपर हम यहाँ पे रख देंगे जो हमने नाश्ता बनाया है वो इस तरीके से थोड़ी थोड़ी दूरी पे रखेंगे ताकि एक दूसरे के साथ चिपके नहीं। और ऊपर से हम इसके ढक्कन लगा देंगे आंच को मीडियम करके और इसे सात से आठ मिनट तक भाप में पकने देंगे। और ये लीजिए हमारे नाश्ते को पकते हुए लगभग सात से आठ मिनट हो गए और अच्छे से पक चुका है। तो गैस को बंद कर देंगे और अभी हम इसको टच नहीं करेंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा है जो गीले हैं तो ये टूट भी सकते हैं, तो इसे ठंडा होने देते हैं। तो बस हल्का सा ये देख सकती हो थोड़ा सा ठंडा हो गया, मैंने हवा में रख दिया था इस तरीके से। तो चलिए अब आप चाहे तो ऐसे ही खा सकते हो, मगर हम इसको थोड़ा सा चटपटा बनाएंगे। तो एक चम्मच जितना तेल गरम करेंगे, इसके अंदर जीरा डालेंगे, थोड़ी सी हम यहाँ पे राई डाल देंगे और इसी के साथ में आधी चम्मच जितना हम सफ़ेद वाले तिल डाल देंगे। और ये देख सकते हो बस इनको थोड़ा सा क्रिकल होने देंगे। और इसी के साथ में थोड़ा सा हम यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे, गैस को बंद कर देंगे और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल के चम्मच से अच्छे से मिक्स करेंगे। हल्दी डालने से इसका कलर थोड़ा सा बहुत ही चेंजिंग हो जाता है और दिखने में टेम्पटिंग लगता है। तो अब जो हमने नाश्ता बनाया ना वो इस तरीके से अलटते पलटते हुए अच्छे से है मसाले में है जो कोट कर लेंगे। तो इस तरीके से दिखने में बहुत ही मस्त लगता है। अगर आपके पास हरा धनिया की पत्ती है तो आप हरा धनिया भी डाल सकते हो इसके ऊपर गार्निश के लिए। बस इस, इस तरीके से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ में। वैसे ये नाश्ता बहुत ही अच्छे से पका हुआ है तो इसे पकाने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप चाहे तो इसे क्रिस्पी भी कर सकते हो। और ये लीजिए सारा नाश्ता है जो मैंने इस तरीके से प्लेट में निकाल लिया है। देख सकते हो कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। तो मुश्किल से एक चम्मच तेल में ही हमारा नाश्ता है जो बनकर तैयार हो गया है। इसे हम खाने वाले हैं टमाटर केचप के साथ, आप इमली की चटनी के साथ या फिर नारियल की चटनी या फिर ऐसे भी खा सकते हो। तो एक मैं आपको कट करके दिखाती हूँ, अंदर से देखिए इसका मसाला बहुत ही ज़्यादा चटपटा है। अगर एक बार बना लिया ना तो आप समोसे कचौरी सब भूल जाएंगे और बिना तेल का ये नाश्ता ज़रूर बना के देखिए। बच्चे तो इस नाश्ते को बहुत ही ज़्यादा शौक से खाएंगे। तो आप भी इस गर्मी में बिना तेल का कुछ खाना चाहती हैं तो ये नाश्ता एकदम परफेक्ट है, आप ज़रूर ट्राई करना। और इस तरीके से टमाटर केचप के साथ एंजॉय करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों आपका एक एक सब्सक्राइब और एक एक लाइक मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती है। तो पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।